नमस्कार साथियों, छात्र छात्रा आवागमन पंजिका एक बहुत ही महत्वपूर्ण पंजिका है। बेसिक स्कूलों में ज़्यादातर ग्रामीण क्षेत्र के बच्चे पढ़ते हैं, जिनके सामने बहुत सी ऐसी मजबूरियाँ होती हैं, चुनौतियाँ होती हैं, जिसके कारण से बच्चे विद्यालय में विलंब से पढ़ने आते हैं और विद्यालय में शिक्षण काल के दौरान ही उन्हें घर जाना होता है। कभी-कभी बीमार होने के कारण तो कभी-कभी अपने माता-पिता की सहायता करने के कारण। परंतु यह सच्चाई प्रमाण सहित हमें हमारे अधिकारियों को निरीक्षण के समय दिखानी होती है, जिससे हमारी कार्यशैली पर और हमारी ईमानदारी पर कोई प्रश्न चिन्ह न लग सके। तो आइए देखते हैं कि हमें हमारी आवागमन पंजिका को कैसे बनाना चाहिए। साथियों, ये आवागमन पंजिका का परिचय या प्रस्तावना पेज है, परंतु हम इसके फ्रंट पेज पर विद्यालय का परिचय इस तरह से लिखेंगे पूरा। और यहाँ पर देखिए पत्रांक संख्या डालना ना भूलें। ये देखिए दिनांक 2 मई 2022 यानी कल से, मंडे से हम इस पंजिका को अपने विद्यालय में रखेंगे और इसको लागू करेंगे। और इसको पत्र व्यवहार पंजिका पर भी इस पंजिका का संक्षिप्त परिचय देते हुए उस पर विवरण देंगे और वही पत्रांक संख्या हमारी इस पंजिका में यहाँ पर लिख दी जाएगी। और इसके साथ ही साथ सभी क्लास टीचर्स यानी कक्षा अध्यापिकाओं के इस पर हस्ताक्षर हो जाएंगे। और ये देखिए प्रस्तावना परिचय में यहाँ पर लिखा गया है कि प्राथमिक विद्यालय खरगातीपुर में अध्ययनरत छात्र छात्राओं का विद्यालय से विद्यालय संचालन के बीच अवधि में घर जाने की सूचना अंकित करने हेतु इस पंजी पंजिका का अभिलेखीकरण किया जाता है, ताकि निरीक्षण के दौरान छात्र छात्राओं की उपस्थिति पंजिका और निरीक्षण के आंकड़ों में किसी भी प्रकार का यदि कोई अंतर पाया जाता है तो इस पंजिका के अवलोकन के माध्यम से दूर किया जा सके। और इस परिचय में भी यहाँ पर पत्रांक संख्या पड़ा हुआ है, जो कि पत्र व्यवहार जिस पर इस पंजिका का विवरण दिया जाएगा, मेंशन की जाएगी ये पंजिका, वो पत्र व्यवहार संख्या यहाँ पर पत्र व्यवहार की पत्रांक संख्या यहाँ पर मेंशन कर दी जाएगी। और ये इस तरह से इसको प्रधानाध्यापक की मोहर सहित हस्ताक्षर हो जाएंगे। और इसके कॉलम इस तरह से यहाँ पर हैं, ये आप ध्यान से देखिए। फर्स्ट कॉलम है दिनांक, दूसरा है छात्र छात्रा का नाम, और थर्ड है जाने का समय, अगला है जाने का कारण और आने का समय। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि किसी बच्चे की तबीयत खराब हो गई तो वो घर गया दवाई लेने के लिए, या किसी अन्य कारण से उसकी माँ ने या किसी पेरेंट्स ने किसी ने बुलाया बच्चे को, तो वो थोड़ी देर के लिए एक घंटे या आधा घंटे के लिए जाता है। तो ऐसी कंडीशन पे यहाँ पर आने का समय लगभग में मेंशन कर दिया जाए। आगे देखिए, छात्र हस्ताक्षर या अंगूठा। ये फर्स्ट क्लास का बच्चा अगर है या सेकंड क्लास का बच्चा है, अभी हस्ताक्षर नहीं करना जानता है, तो उसका यहाँ पर अंगूठा लगाया जाएगा। कक्षा अध्यापक के हस्ताक्षर, जिस क्लास का बच्चा जाएगा उस क्लास टीचर के हस्ताक्षर होंगे। और देखिए यहाँ पर एक कॉलम छूट गया है, सॉरी, यहाँ पर कक्षा, कक्षा वो बच्चे का नाम है और यहाँ पर एक कॉलम और बनेगा कक्षा, तो यहाँ पर ये लाइन यहाँ पर खिंच जाएगी, यानी किस क्लास का बच्चा गया है तो वो क्लास भी यहाँ पर मेंशन कर दी जाएगी। और आगे देखिए ये कक्षा अध्यापक के हस्ताक्षर और ये अभिभावक के हस्ताक्षर या अंगूठा। यदि बच्चा अभिभावक के साथ जाता है, अभिभावक खुद लेने आते हैं विद्यालय में, तो उनके भी हस्ताक्षर यहाँ पर होंगे। तो इस तरह से ये पंजिका आपके लिए बहुत ही मददगार होगी, क्योंकि हम इतने व्यस्त होते हैं, बेसिक स्कूलों में इतना वर्क है, लोड है कि हम सारे आंकड़े, सारी चीज़ें जो हैं वो दिमाग में नहीं रख सकते हैं। इसीलिए हम ज़्यादा से ज़्यादा पंजिकाओं का निर्माण करते हैं ताकि सारा कुछ जो है वो हमारी टेबल पर मौजूद हो और हम निरीक्षण के दौरान अपने सक्षम अधिकारी को प्रस्तुत कर ये दिखा सकें। आपके लिए ये पंजिका बहुत ही उपयोगी साबित होगी और इसी तरह से इम्पॉर्टेंट या महत्वपूर्ण अभिलेखों की जानकारी हम आपको देते रहेंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.